36 गड के बिलासपुर के वाने जिक कर कारियालने में वाने जयेव मुद्योग मंत्री कवासी लखमा पहुचे उनके वहां पहुचने पर हरकंप मच गया इसके बाद पत्रकारों से बात चीत की इस दोरान आप कारी से संबंधित शराब मिलावट के सवालों पर कहा कि शराब मिलावट की शिकायत कुछ जगहों से मिली थी जिस पर कारवाई भी की गई है यदि शराब मिलावट की सूचना मिलती है तो उस पर आगे अवश्य कारवाई की जाएगी वहीं अवैद रूप से शराब विक्री को लेकर कहा कि अभी ऐसा कोई आदेश नहीं है कि आब कारी विभाग केवल कच्ची शराब महुआ को ही पकड़े महुआ वह कच्ची शराब के अलावा देशी विदेशी पर भी कारेवाई कर सकती है आपको बता दे कि शहर में लगातार आब कारियों की कारेवाई केवल गाओं तक ही सिमट कर रह गई है यहां केवल कच्ची शराब वह महुआ लहान को ही आब कारी द्वारा पकड़ा जा रहा है अभी तक ऐसी कोई बड़ी कारेवाई देखने को नहीं मिली है जिसके चलते अवैध रूप से ब्रांड एवं अंग्रेजी महंगी शराब की तसकरी हो रही है अब तक जितनी भी बड़ी कारेवाई हुई है वह केवल पुलिस विभाग के बड़े तसकरों तक पहुँचकर की गई है चतीस गड़ से स्टेट है प्रणय अगरवाल की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाल झाल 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 झाल